सब्सक्राइब करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। duloxetine एक antidepressant medicine है जिसे antidepressant क्लास में अटाइपिकल antidepressant में रखा गया है। साथ ही ये न्यूअर एस एन आर आई दवा है जिसे हम serotonin and non adrenaline reuptake inhibitor कहते हैं। duloxetine दवा की जो मुख्य विशेषता है वह यह है कि यह दवा ना तो व्यक्ति को सडेशन करता है और ना ही ये एंटी कोलिनर्जिक, एंटी हिस्टामिनिक तथा अल्फा रिसेप्टर ब्लॉकर प्रॉपर्टी रखता है। और इसके अलावा जो मुख्य साइड इफेक्ट्स होते हैं antidepressant दवाओं के, जैसे कि गैस्ट्रिक इरिटेशन करना और सेक्सुअल डिस्फंक्शन या सेक्सुअल प्रॉब्लम करना, वो duloxetine के साथ में नहीं है। जब ये दवा दी जाती है तो बहुत ही कम रेशियो में गैस्ट्रिक इरिटेशन तथा सेक्सुअल प्रॉब्लम देखी गई है। duloxetine capsule की अगर स्ट्रेंथ की बात करें तो यह 20 मिलीग्राम, 30 मिलीग्राम, 40 मिलीग्राम तथा 60 मिलीग्राम की अलग-अलग स्ट्रेंथ में अवेलेबल है, जो डॉक्टर अपने पेशेंट के नीड के अनुसार यूज़ करते हैं। और साथ ही जब भी आप इस दवा को मेडिकल स्टोर पर खरीदते हैं तो ये अपने जेनरिक नाम duloxetine से मिल जाता है, साथ ही कुछ अन्य नामों से मिलता है जिसे हम brad name कहते हैं। कुछ पॉपुलर brad name जैसे कि Dulok capsule, Duzac capsule, Dulane capsule तथा ड्यूजेने कैप्सूल, ये इसके पॉपुलर brad name. और हो सकता है इसके अलावा कोई दूसरे ब्रांड आपको अवेलेबल मिल जाए जो आपको इजीली अवेलेबल हो, उसे आप खरीद सकते हैं। दोस्तों, जब भी आप इसकी brad name से दवा खरीदेंगे तो आप वहाँ पे लिखा हुआ पाएंगे duloxetine डिलेड रिलीज कैप्सूल। तो ये डिलेड रिलीज क्या है, इसको भी थोड़ा इंट्रोडक्शन दे दूं। डिलेड रिलीज का मतलब होता है जो कैप्सूल है थोड़ी देर के बाद में घुलता है, जैसे 1 या 2 घंटे या 3 घंटे के बाद में घुलता है, जिससे कि जब भी कैप्सूल लिया जाए पेट में से वो पास होकर इंटेस्टाइन में जाए और इंटेस्टाइन में घुल जाए और आसानी से एब्जॉर्ब होकर जो डिजायर्ड इफेक्ट है आपको दे सके। तो इस तरीके के लिए इसको डिलेड रिलीज में बनाया जाता है। अगर बात करें इसकी यूजेस की, क्या क्या इसके यूज़ होते हैं, तो जैसा कि आप सभी को पता है duloxetine एक antidepressant दवा है, तो इसका मुख्यतः प्रयोग मेजर डिप्रेसिव डिसऑर्डर को ठीक करने के लिए किया जाता है। इसे सामान्य भाषा में हम डिप्रेशन भी कहते हैं। ये एक प्रकार की अवस्था है जिसमें व्यक्ति को लो स्ट्रीम, लो मूड रहे, साथ ही जो खुशनुमा माहौल होते हैं वहाँ पे भी वो चुपचाप बैठा रहता है और बिना किसी कारण से उसके बॉडी में दर्द होता है, इसे हम डिप्रेशन कहते हैं। इस स्थिति के ट्रीटमेंट में duloxetine capsule का प्रयोग डॉक्टर द्वारा किया जाता है। परंतु दोस्तों यहाँ पे यह ध्यान रखें, ये जो duloxetine है ज़्यादा साइड इफेक्ट रखता है, साथ ही बहुत ज़्यादा महंगी दवा है। इसी कारण से इसका प्रयोग फर्स्ट लाइन थेरेपी के रूप में डिप्रेशन में नहीं किया जाता है, सेकेंड लाइन और थर्ड लाइन के रूप में इसका प्रयोग लिया जाता है। इसके अलावा अगले यूज़ की बात करें तो इसका प्रयोग एंजाइटी डिसऑर्डर को ठीक करने के लिए भी किया जाता है, जिसे हिंदी में हम चिंता कहते हैं। ये भविष्य को लेकर होने वाली चिंता है, जिस कारण से व्यक्ति को नींद नहीं आना, थकान आना, भूख नहीं लगना, चिड़चिड़ापन रहना और बहुत ही ज़्यादा पसीना आना, ये कुछ समस्याएं होती है। तो इस स्थिति को ठीक करने के लिए भी यह दवा डॉक्टर द्वारा दी जाती है। साथ ही यदि किसी पेशेंट को डायबिटिक न्यूरोपैथी नाम की बीमारी है, जो सामान्यतः शुगर के जो पेशेंट होते हैं उनमें देखी गई है, इस स्थिति में व्यक्ति के हाथ और ज़्यादातर पाँव में सूनापन रहना, जलन रहना, दर्द रहना तथा नीडल तथा जो सुई होती है इसकी चुभन महसूस होना, ये समस्या होती है। इसको ठीक करने के लिए भी duloxetine capsule डॉक्टर द्वारा दिया जाता है और यहाँ पे बहुत ही अच्छा पेशेंट को फायदा मिलता है। इसके अलावा फाइब्रोमाइल्जिया नाम की बीमारी है जिसमें हमारी बॉडी में पर्टिकुलर पॉइंट्स पे दर्द होता है। इसके अलावा कोई क्रोनिक पेन हो, इनमें भी एड ऑन ट्रीटमेंट के रूप में यह दवा डॉक्टर द्वारा दी जाती है। इस दवा का एक मुख्य प्रयोग महिलाओं में भी किया जाता है जो कि यूरिन रिलेटेड प्रॉब्लम है। इस समय महिला को ज़्यादा खांसते समय, हंसते समय, छींकते समय या एक्सरसाइज करते समय इंट्रा एब्डोमिनल प्रेशर होने के कारण पेशाब की कुछ बूंदें लीकेज हो जाती है। जो यह समस्या है इसको ट्रीट करने के लिए यह कैप्सूल दिया जाता है। और यह कैप जो समस्या है वो कोई इन्फेक्शन नहीं है, ये एक प्रकार की समस्या है जो ब्लेडर होता है उसका मुंह प्रॉपर तरीके से बंद नहीं होता है, इस कारण से होती है। तो इसको ठीक करने के लिए duloxetine capsule डॉक्टर द्वारा दिया जाता है। और दोस्तों हो सकता है जो मैंने यूजेस बताए इसके अलावा किसी अन्य समस्या में डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस के अनुसार इसका प्रयोग करें। अब अगर इसके साइड इफेक्ट को जाने क्या क्या इसके साइड इफेक्ट होते हैं, तो जैसा कि हमने वीडियो की शुरुआत में जानना था कि जो इसके साइड इफेक्ट है नॉर्मल antidepressant के, जैसे गैस्ट्रिक इरिटेशन करना, सेक्सुअल डिसफंक्शन या सेक्सुअल प्रॉब्लम करना, वो duloxetine बहुत ही कम रखता है, लेकिन साइड इफेक्ट के रूप में कर सकता है। इसके अलावा जो मेजर साइड इफेक्ट है, मुँह में सूखापन रहना, नोजिया या वोमिटिंग रहना, थकान महसूस करना, डिजीनेस, एजिटेशन जिसे हम व्याकुलता कहते हैं, ये समस्याएं साइड इफेक्ट में हो सकती है। इसके अलावा अगर सीवियर साइड इफेक्ट की तरफ बढ़े तो व्यक्ति को सुसाइडल थॉट हो सकते हैं, हार्ट रेट बढ़ सकती है, ब्लड प्रेशर उसका हाई हो सकता है, ये कुछ समस्याएं हो सकती है। और हो सकता है इसके अलावा कोई दूसरी समस्या आपको देखने के मिले। यदि ऐसा हो तो तुरंत ही अपने डॉक्टर से मिल ले, जिससे कि ये दवा बंद करके किसी अन्य प्रकार का ट्रीटमेंट आपको दिया जा सके। अब वीडियो के लास्ट में हम जान लेते हैं duloxetine capsule की क्या डोज होती है, कितनी मात्रा में डॉक्टर द्वारा दिया जाता है। सामान्यतः जो दवा की डोज रहती है पेशेंट की एज, वेट तथा डिजीज़ का टाइप है उसके अकॉर्डिंग डिसाइड की जाती है। लेकिन जो नॉर्मल रिकमेंडेड डोज मैं यहाँ पे बता दूँ, इनिशियली 20 मिलीग्राम या 30 मिलीग्राम का duloxetine capsule पेशेंट को दिया जाता है और हफ्ते भर इसको देने पर जो रिजल्ट मिलता है उसके अनुसार मेंटेन थेरेपी में 30 मिलीग्राम से लगाकर 60 मिलीग्राम जो कैप्सूल है रेगुलर उन्हें दिया जाता है। और इस कैप्सूल को हमेशा खाने के बाद में लेना होता है और जो सामान्य इसका ड्यूरेशन रहता है एक हफ्ते से लगाकर 12 हफ्ते का होता है और कई बार इससे ज़्यादा भी डॉक्टर पेशेंट को प्रिस्क्राइब करते हैं। और अगर मैक्सिमम डोज की बात करें तो 120 मिलीग्राम प्रतिदिन duloxetine से ज़्यादा नहीं दिया जाता, मतलब जो 60 मिलीग्राम का कैप्सूल है ज़्यादा से ज़्यादा दिन में दो बार दिया जा सकता है। और अगर बात करें दोस्तों प्रेगनेंसी में, तो प्रेगनेंसी में इस दवा को जो लास्ट वीक होते हैं, नौवां महीना या आठवां महीना, उस समय नहीं दिया जाता है। अगर दे दिया जाए तो बच्चे को कुछ नुकसान कर सकता है। और जब भी यह कैप्सूल पेशेंट को लंबे समय के लिए दिया जाता है तो उस समय एक विशेष बात ध्यान रखें कि इस कैप्सूल को सडनली लेना नहीं छोड़ें। ऐसा नहीं आज आपको डॉक्टर ने मना किया और कल का कल आप इसको छोड़ दें।
ऐसा अगर करते हैं तो विड्रॉल सिम्टम्स आपको देखने को मिल सकते हैं। विड्रॉल सिम्टम्स को कम करने के लिए, कम से कम देखने के लिए इसे ग्रेजुअली डिक्रीज करना होता है। जैसे यदि आप डेली के दो कैप्सूल ले रहे हो तो पहले डेली का एक कैप्सूल लेना शुरू करें, फिर ये दो दिन में एक कैप्सूल, फिर चार दिन में, फिर हफ्ते में, ऐसे धीरे धीरे करके इसके कैप्सूल को ड्रॉप करें, जिससे कि आपको विड्रॉल सिम्टम्स है कम से कम देखने को मिले या बिल्कुल ही नहीं देखने को मिले। ये इसका परफेक्ट तरीका होता है। और साथ ही जब आपको डॉक्टर इसे बंद करने की सलाह दें उसी समय बंद करें, उससे पहले बंद नहीं करें, जिससे कि आपको डिजायर इफेक्ट मिल सके। तो दोस्तों कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मैंने duloxetine capsule के बारे में बता दी, जो एक antidepressant दवा है। उम्मीद करता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी आप तक पहुंची होगी, वीडियो आपको जोर से पसंद आया होगा। यदि वीडियो आपको पसंद आया तो जरूर से इसको लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें जो किसी और के भी काम आ सके। और अभी तक आपने अपने YouTube channel learn about medicine को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो नीचे दिए बटन को दबाकर जोर से सब्सक्राइब कर दे और जो पास में बेल आइकन है इसे जरूर दबाएं, जिससे आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशन आपको मिल सके और मैं सभी वीडियो आप मुफ्त में देख सकें। आप तो अपने दोस्त mohit dadhich के साथ देख रहे थे अपना YouTube channel learn about medicine. Thank you friends, take care and be careful medicine users.